बिहार के समस्तीपुर में इंसानियत को शर्मसार करने वाला एक घटना सामने आया है, जहां सगे चाचा ने अपने पांच साल की भतीजी के साथ हैवानियत की है। इस घटना के बाद बच्ची की हालत नाजुक बनी हुई है। बिहार के समस्तीपुर में रिश्ते को शर्मसार करने वाला एक मामला सामने आया है। यहां सगे चाचा ने अपनी पांच साल की भतीजी के साथ बेहद ही शर्मनाक और हैवानियत भरे काम को अंजाम दिया है। वैसे आरोपी चाचा को समस्तीपुर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और बच्ची को मेडिकल जांच के लिए भेज दिया गया है। घटना ताजपुर थाना क्षेत्र के एक गांव की है। यहां एक दरिंदे चाचा ने अपनी मासूम भतीजी के साथ दरिंदगी कर रहा था। बच्ची के चिल्लाने की आवाज सुनकर परिवार के अन्य सदस्य और उनके माता-पिता भी वहां पहुंच गए। तब आरोपी चाचा बच्ची को छोड़कर भाग गया। पीड़ित परिजन ने बताया कि बच्ची घर के आगे खेल रही थी, तभी उसका चाचा बच्ची को बहला फुसलाकर कमरे में ले गया। वहां उस बहसी ने बच्चे के साथ दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया है। घटना के बाद जख्मी बच्ची को लेकर घर वाले अस्पताल चले गए और पुलिस को भी इस मामले की सूचना दी। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए आरोपी दुष्कर्मी को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं इस घटना के बाद जख्मी बच्ची के परिजनों में दहशत का माहौल कायम हो गया है। बच्ची का मेडिकल कराया गया है। इस घटना को लेकर थाना अध्यक्ष ब्रजेश कुमार ने बताया, एक बच्ची के साथ दुष्कर्म का मामला सामने आया है। परिजन के अनुसार बच्ची से उसके चाचा ने ही दुष्कर्म जैसा जघन्य अपराध किया है। आरोपी चाचा को जेल भेजने के बाद घटना की स्पीडी ट्रायल कराई जाएगी और आरोपी चाचा को सजा दिलाने का प्रयास किया जाएगा।